नमस्कार मेरे किसान भाइयों, किसान साथियों, पेडी गन्ना हो या गन्ना पौधा हो, जमाव के साथ साथ बहुत अच्छा ब्यांत आना बहुत आवश्यक है एक अच्छे उत्पादन के लिए। किसान भाइयों, बाज़ार में बहुत सारे प्रोडक्ट हैं जो ये दावा करते हैं कि बहुत अच्छा ब्यांत होता है इन चीज़ों का इस्तेमाल करने से। मैंने कई सारी वीडियो में सागरिका के बारे में भी बताया, बायोवीटा के बारे में भी बताया। किसान भाइयों, अब भी मैं आपको बता सकता हूं इस वीडियो में भी कि आप क्वांटिस डालिए, वो दावा करते हैं कि इसके बाद गन्ना हरा होगा, बहुत अच्छे कल्ले निकलेंगे। इसेबियन डालिए, बायोवीटा डालिए या बायर की ईथरल आती है आप वो डालिए। लेकिन किसान भाइयों, मैं आपको फिर बताऊं कि प्रोडक्ट या चीज़ ऐसी होनी चाहिए, क्योंकि किसान को खेती हमेशा करनी है। किसान भाइयों, ऐसा प्रोडक्ट होना चाहिए जो रेगुलर, जो हमारी ज़मीन को ऐसा कर दे कि हमें फिर इन सब चीज़ों की आवश्यकता ही ना पड़े। किसान भाइयों, ये सारी चीज़ें भी ज़मीन में डल के ही काम करती है और तब काम करती है जब हमारी ज़मीन एक्टिवेट रहती है, जब हमारी ज़मीन में थोड़ा बहुत जीवाणु रहता है। बहुत सारे मेरे किसान भाई मुझे फ़ोन करते हैं, मनोज भाई सारी चीज़ों का इस्तेमाल कर लिया लेकिन पेडी नहीं फूट रही, पौधे में एक कल्ला नहीं निकल रहा, सख्त है ज़मीन। मैंने कई सारी वीडियो बनाई किसान भाइयों, आज थोड़ी सी इंफॉर्मेशन देता हूँ और मेरा दावा है कि अगर इन दो चीज़ों के अलावा, अगर ये दो चीज़ें आपने इस्तेमाल कर ली तो आपको इनमें से किसी भी चीज़ की आवश्यकता सारी ज़िंदगी नहीं पड़ेगी, बिल्कुल भी, ना ब्यांत के लिए ना जमाव के लिए किसान भाइयों। और आपको मैं दिखाऊंगा आपके सामने ये जो खेत है किसान भाइयों, ये बिल्कुल मिला के काटा गया था और ये देखिए मैं इसके अंदर घुस चुका हूँ, कहीं पे पैर रखने की भी जगह नहीं है खेत में, इतना ज़बरदस्त ब्यांत इस पेडी गन्ने में हुआ। बोर्ड भी दिखाऊंगा किसान भाइयों। तो किसान साथियों, मैं बात कर रहा हूँ वेस्ट डिकम्पोजर की, जिसके बारे में मैंने इतनी सारी वीडियो बनाई। किसान साथियों, क्योंकि किसान के घर में गन्ना होता है, गुड़ अगर आप, आप अपना बनवा के रख लेंगे, दो किलो गुड़ 200 लीटर ड्राम में डालिए और थोड़ा सा कल्चर 10-20 ग्राम कल्चर, 100 ग्राम कल्चर किसी भी अच्छे किसान से ले लो जो इसका इस्तेमाल करता हो, और ये चार पाँच छः दिन में बन के तैयार हो जाएगा। और एक एकड़ खेत में 500 से 700 लीटर आपको ये एक बार में चलाना। किसान साथियों, आपकी ज़मीन को छः महीने साल भर में एकदम से कुछ नहीं होगा, ऐसा बना देगा मेरे किसान भाइयों कि आपको बाजार से किसी भी प्रोडक्ट की लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना ब्यात के लिए, ना जमाव के लिए किसान भाइयों। और किसान साथियों, मैं ये भी महसूस कर रहा कि इस साल जहाँ फिर से सुंडी का रोग है, जहाँ मैंने वेस्ट डिकम्पोजर का प्रयोग करा किसान भाइयों, मुझे इस गन्ने में रोग भी नज़र नहीं आ रहा। इस पर स्प्रे भी करवाई मैंने और इस पर ये सिर्फ़ तीन बीघे का खेत है, मैंने एक हज़ार लीटर इसमें दो बार वेस्ट डिकम्पोजर चलाया। और किसान भाइयों, आपको मैं दिखाऊँ, एक एक झुंड ये जड़ से काटी गई थी, इस तरीके का हो गया इसमें किसान भाइयों के बिल्कुल मिल चुकी है पेडी और मैं इसमें चल रहा, ये मेरी छाती तक आ चुकी है। मैं आपको पौधा गन्ना भी दिखाऊँगा जिस एक खेत में मैंने प्रैक्टिकल करने के लिए भरपूर मात्रा में वेस्ट डिकम्पोजर चलाया किसान भाइयों। किसान साथियों, ना आपको कभी फंगस की दवाई डालने की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आप इसका स्प्रे कर देते हैं, यह आपको छोटे मोटे कीटों से भी बचाता है और इतनी जान आपकी ज़मीन में पैदा कर देगा किसान भाइयों के जो हम दवाइयाँ इस्तेमाल कर रहे हैं, जो हम खाद इस्तेमाल कर रहे हैं, वो बहुत थोड़ी मात्रा में ही इस्तेमाल करने पे आपको बहुत अच्छे रिज़ल्ट मिलेंगे। किसान साथियों, इसका प्रमोशन लगातार इसीलिए मैं कर रहा हूँ किसान भाइयों, क्योंकि ये हर किसान के पास होना आवश्यक है मेरे किसान मित्रों। इसका इस्तेमाल करिए, किसी भी किसान से थोड़ा सा कल्चर ले लीजिए और उसी से सारा जीवन आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे। अब मैं दूसरी चीज़ बताता हूँ जो मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ सिर्फ अपने खेतों में। ये दो चीज़ अगर आप रेगुलर इस्तेमाल कर लेंगे तो आपको मेरे मित्रों कभी भी किसी भी ब्यात की दवाई की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। और एक चीज़ सबसे बड़ा फ़ायदा क्या है किसान को कि ये चीज़ें आप एक बार इस्तेमाल करेंगे किसान भाइयों, सारा जीवन आपको ये फ़ायदा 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 ही पहुंचाती जाएँगी। जब आपको फ़ायदा दिखना स्टार्ट हो जाएगा तो वो फ़ायदा रुकेगा नहीं। मान लीजिए तीन महीने बाद आपको रिजल्ट आना स्टार्ट हो गया, तो अगली बार जब आप एक हज़ार लीटर वेस्ट डिकम्पोजर अपनी ज़मीन में चलाएँगे तो किसान भाइयों वो आपको इतना ज़बरदस्त एक पानी में ही रिजल्ट देगा कि आप विश्वास नहीं करोगे। इसके अंदर गाय के गोबर से निकाले गए सारे बैक्टीरिया हैं, सब कुछ जिस खेत में आप स्प्रे कर दोगे, जिस खेत में आप इसको चला दोगे, कभी हरापन नहीं टूटेगा उसका किसान भाइयों। आपको कोई भी ये अटरम सटरम डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी, फेरस लाओ, ये डालो वो डालो, कुछ नहीं करना किसान भाई। सिंपल एनपीके खाद डालना, सिंपल, सिर्फ एक बार, और आपको ये रिजल्ट मिलेगा जो मेरे सामने रिजल्ट आ रहे किसान भाइयों। आप विश्वास मानिए, सिर्फ दो से तीन बार चलाने पे ही मुझे इतना जबरदस्त इसमें जो है रिजल्ट दिखाई दिया किसान मित्रों, बहुत जबरदस्त। अब मैं आपको बताता हूँ दूसरी चीज जो मैंने अभी वीडियो में स्टार्ट में बताया था कि आप ह्यूमिक का प्रयोग करिए किसान भाइयों। ह्यूमिक एक ऐसी चीज है, मैंने कई वीडियो बना ली इस पे भी, कि आपकी मिट्टी को ये दोनों प्रोडक्ट बिल्कुल बदल देंगे। वेस्ट डिकम्पोजर का कोई तोड़ नहीं, ह्यूमिक का कोई तोड़ नहीं है। ह्यूमिक भी एक ऐसी चीज है जिसको जो परमानेंट आपके खेतों में सुधार करेगा।
तो किसान साथियों, वेस्ट डिकम्पोजर अगर आप इस्तेमाल करना चाहते हैं, मैं सब किसानों के पास भिजवाता हूँ, मेरा नंबर इस वीडियो पे भी आप देख रहे होंगे, लेकिन केवल व्हाट्सएप करिए। और एक चीज़ और किसान भाइयों, जब मैं किसी भी किसान के पास भिजवाता हूँ तो लेट भी हो जाता है, क्योंकि मुझे बहुत काम भी रहते हैं किसान भाई, उसको पैक करना, भेजना, बहुत सारे काम हो जाते हैं और सभी का जवाब देना बहुत मुश्किल रहता है। अगर आपको वेस्ट डिकम्पोजर चाहिए तो मैं भिजवा दूंगा ऑनलाइन स्पीड पोस्ट के माध्यम से। किसान भाइयों, इसको इस्तेमाल में लाओ, एक होदी बना लो ट्वेल्व है हज़ार लीटर के, और किसान भाइयों पाँच बीघे खेत में एक हज़ार लीटर वेस्ट डिकम्पोजर चलाना शुरू करो। जहां हम दो दो हज़ार रुपए की दवाई लगा रहे हैं इस बार खेत में और उनके रिजल्ट नहीं आ रहे किसान भाइयों, सुंडी नहीं मर रही, बहुत नुकसान है किसान को। आप मेरे कहने से सिर्फ ये प्रोडक्ट, सिर्फ ये चीज़ एक बार इस्तेमाल करनी शुरू कर दो किसान भाइयों, आधे से आधे खात में आपको। और गन्ना मैं गारंटी देता हूँ किसान भाइयों, सौ प्लस से कम नहीं निकलने का आपका, अगर आप थोड़ा सा भी जो है ध्यान देंगे और किसान साथियों इसका इस्तेमाल करेंगे। किसान भाइयों, ये सुपर नेपियर ज्वार है, इस पर भी मैंने उसका रिजल्ट देखा वेस्ट डिकम्पोजर का। अब तक इसमें कुछ नहीं डाला, सिर्फ वेस्ट डिकम्पोजर। एक बीघे ये मैंने बोई थी, जिसके पास से बोई वो भी हैप मान के बोले के मनोज भाई ठीक है, ये ब्यांत भी करती है, बहुत तेज बढ़वार भी करती है, लेकिन सिर्फ एक महीने में इतनी ग्रोथ मैंने आज तक किसी भी ज्वार में नहीं देखी, किसी भी खेत में नहीं देखी। एक गड्ढे में कम से कम पचास आंख है किसान भाइयों, पचास आंख मतलब पचास कल्ले तैयार हो गए एक ही उसमें से। ये सुपर नेपियर घास है किसान भाइयों, ये भी किसी को चाहिए तो मेरे गांव में ये मिलती है। ये बाजरा नहीं है, मैंने इस पर वीडियो बनाई हुई है और साल भर में चार पांच बार ये कट जाती है किसान साथियों। सारे पोषक तत्व आपके पशुओं को इससे मिल जाएंगे, ज्वार बोने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। फ्री की घास है, एक बार लगाओ पाँच साल तक छुट्टी पाओ। जिनको ये चाहिए वो मेरा नंबर है, इस पर यहाँ से गांव में आके ले जा सकते हैं। और किसान भाइयों, इसमें कोई कांटी नहीं है। और एक चीज़ और बता दूं, ये बाजरा नहीं है, आपने आम बाजरा देखा होगा, वे नहीं है, सुपर नेपियर घास है। इंटरनेट पे आप ढूंढोगे, सर्च मारोगे तो आपको पता लगेगा ये कितनी ताकतवर और कितना अच्छा चारा है पशुओं के लिए। ये देखिए किसान भाइयों, सिर्फ एक महीने में वेस्ट डिकम्पोजर से कितना ज़बरदस्त ग्रोथ इसमें आई है। इस पर हल्की सी मैंने स्प्रे कर दी और इसमें जो है एक बीघे में ही मैंने 300 लीटर एक बार चला दिया था किसान साथियों, भयंकर रिजल्ट इसका आया। और गन्ने पे भी यही रिजल्ट है किसान भाइयों। इस वेस्ट डिकम्पोजर की महिमा को समझो और इसका इस्तेमाल शुरू करो। धन्यवाद।